जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग ACI infocom लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। बड़े दिनों बाद इस कंपनी से रिलेटेड कुछ न्यूज़ निकलकर सामने आई है, तो इस वीडियो में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि उस न्यूज़ का इस कंपनी के शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ सकता है, क्या उस न्यूज़ का इसके जीएसएम लिस्ट से बाहर निकलने की कोई संभावना है या नहीं, और भी साथ में बहुत कुछ सीखने और जानने को मिलेगा आपको आज की इस वीडियो में, क्योंकि मुझे पता है आप इस कंपनी के शेयर लेकर अभी फंसे हुए हैं, मैं भी फंसा हुआ इस कंपनी के शेयर लेकर। तो चलिए कुछ सीखने और जानने का प्रयास करते हैं, कहीं कुछ बेहतर निकल कर चला है जो हम सभी के लिए मुनासिब हो। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो ACI infocom कंपनी है भारत में आईटी सेक्टर और रियल एस्टेट दोनों क्षेत्रों में काम करती है, अर्थात आईटी प्रोडक्ट भी डेवलपिंग करने का काम करती है और बड़े बड़े बिल्डिंग भी बनाती है। अब समझिए इसका फंडामेंटल मार्केट कैप है सिर्फ बीस करोड़ रुपए। जी बीस करोड़ के लिहाज से आपको अंदाज़ा लगे पेनी stock है, और शेयर प्राइस है सिर्फ एक रुपये अस्सी पैसा। आज के दिन इसमें थोड़ा गिरावट है क्योंकि अभी इसमें लोअर सर्किट चल रहा है। हाई लगा चुका है दो रुपये बीस पैसा, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। बहुत सारे लोगों ने इसके अप ट्रेंड ग्राफ को देखकर बाई कर लिया था, बाकी लोग देखते नहीं और सब चीज़ें, इसीलिए नुकसान होता है। अब समझिए जो इंपॉर्टेंट न्यूज निकलकर इस कंपनी से रिलेटेड सामने आ रही है उसके बारे में। चार फरवरी को इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग हुई और इस मीटिंग में कंपनी के डायरेक्टर्स ने यह बताया कि ग्यारह फरवरी को ये लोग क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जारी करने जा रहे हैं। इस कंपनी के क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अभी आने जा रहा है ग्यारह फरवरी को। तो यही जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने वाला है यही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इस कंपनी से रिलेटेड, और यही जो न्यूज़ है क्वार्टर थ्री का यही इस कंपनी को आगे क्या इसकी दिशा और दशा होगी यही बताएगा। मैं आपको बताता हूँ कि ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट कैसे है। समझिए पिछले जो तीन क्वार्टर के रिजल्ट आ रहा है, मैं जब एनालिसिस करा तो मैंने देखा कि पिछले तीन क्वार्टर के रिजल्ट में कंपनी का revenue, profit after tax, earning per share हर एक चीज़ लॉस में जा रहा है, यानी कि कंपनी घाटे में जा रही है। इस हिसाब से यह क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कंपनी के लिए महत्वपूर्ण है। अगर ये रिजल्ट अच्छा आता है, पॉजिटिव आता है, तब बहुत चांस है कि कंपनी जो लोअर सर्किट में चल रही है लोअर सर्किट ब्रेक हो जाएगा और शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। लोअर सर्किट ब्रेक होगा तो बहुत संभावना है कि अपर सर्किट भी लग सकता है, और जब अपर सर्किट लगेगा तब तो इसका शेयर प्राइस स्वाभाविक रूप से ऊपर जाएगा। शेयर प्राइस एक बार बढ़ना शुरू हो गया फिर हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कंपनी जीएसएम लिस्ट में एसएम लिस्ट में, हमें तो बस शेयर प्राइस बढ़ने से मतलब है। जीएसएम लिस्ट में है तो कितना दिन कंपनी जीएसएम लिस्ट में रह सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन माह, एक माह तो बीत गया है, दो माह बाद कंपनी जीएसएम लिस्ट से बाहर वैसे भी आ ही जाएगी। मेन है कि इसका शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाए। अब आइए कुछ और बातें आपको बताता हूँ। सेबी ने इस कंपनी को जीएसएम लिस्ट में डाल दिया है, आपको पता है, और जीएसएम लिस्ट में है तो अभी ट्रेडिंग बंद है। इसके अलावा सत्रह जनवरी को, इसी सत्रह जनवरी को इसमें लोअर सर्किट भी लग गया। हमारे यहाँ एक कहावत कहते हैं कि देवकुरी गिले दुन्ना दुख। एक तो इसमें जीएसएम लिस्ट में है, ट्रेडिंग बंद है, दूसरा लोअर सर्किट लग गया, लोअर सर्किट लग गया अर्थात शेयर का प्राइस ऊपर नहीं जा सकता है। सिर्फ अभी सोमवार के दिन इसमें ट्रेडिंग हो रहा है, अर्थात सप्ताह में सिर्फ एक दिन इस कंपनी में ट्रेडिंग हो रहा है। लेकिन दिक्कत क्या है कि चूंकि जीएसएम लिस्ट में है और लोअर सर्किट लगा है तो लोग इसमें ज़्यादा बाई नहीं करना चाहते हैं, वॉल्यूम ज़्यादा क्रिएट नहीं हो रहा है इस कंपनी में। समझिए कि सत्रह जनवरी को जिस दिन इसमें लोअर सर्किट लगा उस दिन इस कंपनी में तीन लाख वॉल्यूम क्रिएट हुआ था, अर्थात तीन लाख के आसपास लोग इस कंपनी शेयर को बाई करना चाहते थे।
लेकिन फिर जो लास्ट मंडे था इकतीस जनवरी, उस दिन तक आप देखेंगे तो ये वॉल्यूम कम होकर सिर्फ सत्ताईस हज़ार के आसपास रह गया है। यानी कि धीरे धीरे बाइंग करने वाले लोगों की संख्या कम हो रही है, क्योंकि लोग डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं इस कंपनी की स्थिति को देखकर। और अगर आप देखेंगे तो सेलिंग ऑर्डर देखिए, आज के दिन का मैं बताऊं, आज सात फरवरी है, तेरह लाख चौबीस हज़ार के आसपास इसमें लोग सेलिंग ऑर्डर लगा कर रखे हुए हैं, जबकि उनको पता है कि इसमें लोअर सर्किट चल रहा है, शेयर बेच नहीं पाएंगे, फिर भी वो बेचने के लिए बेचैन हैं। आसान भाषा में बताएं तो बेचने वाले लोग अभी ज़्यादा हैं, खरीदने वाले कम हैं, तो शेयर प्राइस का नीचे जाना स्वाभाविक है। लेकिन इससे आपको डरना घबराना नहीं है। मैं इस कंपनी के बारे में कुछ ऐसी पॉजिटिव बातें आपको बताता हूँ जिससे आपको विश्वास हो जाए कि नहीं, कंपनी डूबेगी नहीं, बर्बाद नहीं होगी, डीलिस्ट नहीं होगी। आइए देखिए, एक तो कंपनी में भी पोटेंशियल है, आईटी सेक्टर की कंपनी रियल एस्टेट में काम करती है, इतना तो भरोसा रखिए कंपनी डूबेगी नहीं। दूसरा बात, इस कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग है तेईस परसेंट। जी बीस करोड़ मार्केट कैप वाले कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग तेईस परसेंट है, ये कोई कम बात नहीं है। पेनी stock में प्रमोटर्स की होल्डिंग होना मायने रखता है और पब्लिक के पास सतहत्तर परसेंट हिस्सेदारी है। पेनी stock है तो इसमें पब्लिक पास ज़्यादा होता है। कंपनी के ऊपर कर्जे की बात करें तो बिल्कुल कर्जा नहीं, एकदम जीरो कर्जा है कंपनी के ऊपर। जबकि रिजर्व देखेंगे तो पाँच करोड़ सत्तर लाख इस कंपनी के पास रिजर्व है। बीस करोड़ के मार्केट कैप वाले कंपनी के पास पाँच करोड़ रिजर्व होना ये कम बात नहीं है। अगर एसेट्स की बात करें, जो कंपनी के खुद की संपत्ति है, सत्रह करोड़ उनसठ लाख की संपत्ति है कंपनी के पास, बीस करोड़ मार्केट कैप के अलावा। और लायबिलिटीज है सिर्फ पॉइंट नौ एक, यानी कि इक्यानवे लाख, सिर्फ इक्यानवे लाख कंपनी के ऊपर लायबिलिटीज है जो दूसरों को देना है। तो अगर ओवरऑल बात करें तो इतनी सारी पॉजिटिव चीज़ें हैं, तो मुझे तो इसका फ्यूचर में कोई दिक्कत नज़र नहीं आता है। बाकी अगर आप इसको बहुत हाई प्राइस पर बाई कर लिए हैं, और एक तो पेनी stock में ज़्यादा रुपया नहीं लगाना चाहिए, फिर भी अगर आप ज़्यादा रुपया लगा लिए हैं तो आपके लिए मेरा एक सुझाव है, अगर आप इसमें ज़्यादा समय नहीं देना चाहते और नुकसान ज़्यादा हो रहा है, बेच कर निकलना चाहते हैं, तो हर एक मंडे के दिन इसमें जब ट्रेडिंग ओपन हो रहा है तो आप सुबह नौ बजे के पहले इसमें सेलिंग ऑर्डर लगा दीजिए। बहुत उम्मीद है कि सेलिंग ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा उसी दिन और आप निकल जाइएगा थोड़ा लॉस लेकर। लेकिन अगर फिर भी उसमें आपका शेयर सेलिंग ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता है तो फिर दोबारा प्रयास कीजिए, दोबारा प्रयास कीजिए, अगले मंडे को प्रयास कीजिए, हो ही जाएगा, आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आई होंगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।